तो दोस्तों stock market में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। अब ये जो गिरावट है ये फिर से एक अपॉर्चुनिटी है जहां पर हम अच्छी कंपनीज, जहां पे रिजल्ट्स लगातार अच्छे आ रहे हैं, उन कंपनीज में नए रेट्स पे सस्ते में थोड़ा बहुत पैसा इन्वेस्ट करें। लेकिन साथ में आपको ये चीज़ भी याद रखनी है कि अगर मार्केट में और करेक्शन आती है तो इन कंपनीज में भी गिरावट आ सकती है। तो ये जो अभी पिछला एक साल चल रहा है और आने वाले छः महीने हैं, ये स्टैगर्ड मैनर में थोड़ा थोड़ा पैसा गुड क्वालिटी की कंपनीज में लगाने का टाइम है। तो उस चीज़ को आपको समझकर चलना है। एक साथ किसी भी कंपनी में इस वक्त आपको अपना पैसा इन्वेस्ट नहीं करना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों याद दिला देता हूं, हमारा जो पर्सनल फाइनेंस मैनेजमेंट का कोर्स है वो शुरू हो रहा है। तो अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर हम बात करेंगे कैसे आप अपनी फाइनेंसेस को मैनेज करें ताकि आप एक बेटर अपनी जो रिटर्न्स है वो जनरेट कर सकें और लॉन्ग टर्म में एक बेटर अपॉर्चुनिटी आपके पास मिलती है फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस हासिल करने का। तो ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। तो अब दोस्तों बात कर लेते हैं ऐसे स्टॉक्स पे जो अपने सपोर्ट लेवल्स के आसपास आ चुके हैं, काफी अच्छा खासा डिस्काउंटेड लेवल्स पे इस वक्त आपको मौजूद हैं वो शेयर्स, और साथ में वो शेयर्स आपको मुझे लगता है कि इस साल में एक अच्छे रिटर्न्स भी जनरेट करने वाले हैं। तो इसमें सबसे पहला नाम आता है इस वक्त जो काफी गिरावट जिस शेयर में देखने को मिली है, दिव्यानी इंटरनेशनल। तो देखिए सबसे पहले अगर हम दिव्यानी इंटरनेशनल पे बात करते हैं तो कंपनी के अगर आप ओवरऑल बात करेंगे तो यहाँ पर एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिली थी जो रिसेंटली इसके रिजल्ट आए थे। 57 करोड़ से जो इसके प्रॉफिट है वो 71 करोड़ के आसपास तक पहुंच गए थे। तो सेल्स में अच्छी ग्रोथ है, सेल्स में भी आप देख सकते हैं ग्रोथ है और प्रॉफिट में भी ग्रोथ देखने को मिली है। लेकिन उसके बाद भी जो इसके रिजल्ट्स के बाद भी जो अगर आप एक महीने में देखेंगे अच्छी खासी गिरावट ऑलरेडी इसके शेयर में आ चुकी है। एक साल में देखिए जो इसका मेन यहां पर सबसे ज्यादा अच्छा सपोर्ट लेवल है 140 से 150 के लेवल्स पे इस वक्त ये आ चुका है। तो ये बहुत ही क्रूशियल यहां पर सपोर्ट लेवल है। तो मुझे लगता है कि ये जो अभी करंट लेवल्स इसके चल रहे हैं 148, 150, ये एक काफी अच्छा सपोर्ट लेवल यहां पर है। आप देखेंगे 52 वीक लो भी इसका 141 है, तो 140 से 150 के एक अच्छे लेवल्स हैं जहां पर इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोचा जा सकता है। और देखिए स्कोप भी काफी अच्छा है, ऐसा नहीं है कि स्कोप बहुत अच्छा नहीं है। KFC, Pizza Hut, Costa Coffee, ये जो ब्रांड्स हैं इनमें अभी ग्रोथ इंडिया में काफी ज्यादा पोटेंशियल है। तो फंडामेंटली भी अगर हम देखते हैं तो काफी अच्छा पोटेंशियल है। उसके अलावा जो इंपॉर्टेंट चीज है कि स्टॉक अपने जो चार्ट्स पे भी एक क्रूशियल सपोर्ट लेवल्स के इस पास इस वक्त आ चुका है और मुझे लगता है यहां से ये 5-7% की ग्रोथ जो कि जनरली यहां पर देखा है कि एटलीस्ट यहां पर वो 160 170 के लेवल्स पे तो ये शेयर जा ही सकता है। अब देखिए, सबसे बड़ी इशू जो यहाँ पर आ सकती है कि मार्केट में ही गिरावट आती रही तो इस शेयर पे भी उसका प्रेशर देखने को मिल सकता है। ओवरऑल वैल्यूएशन वाइज भी अगर हम देखेंगे तो शेयर में लगातार गिरावट वैल्यूएशंस में भी देखने को मिली है। प्राइस टू अर्निंग रेशो एक टाइम पे जो 124 का हुआ करता था वो आधा इस वक्त रह चुका है, 160 के आसपास रह चुका है। शेयर में भी ओवरऑल अच्छी खासी गिरावट आ चुकी है, 215 के ऑल टाइम हाई से 150 के लेवल्स पे ये शेयर आ चुका है। फंडामेंटली काफी अच्छा स्टॉक लगता है, ग्रोथ भी दिखती है। और तीसरा जो कॉम्बिनेशन है कि एक सपोर्ट लेवल जो है उसके आसपास ये शेयर इस वक्त आ चुका है। तो ये तीन कॉम्बिनेशन है जिसकी वजह से मुझे लगता है कि एक अच्छी अपॉर्चुनिटी दिव्यानी इंटरनेशनल में बनती हुई नजर आ रही है। अब दूसरा शेयर जिसपे यहां पर मैं आज बात करने वाला हूं वो है पेटीएम का शेयर। हालांकि फंडामेंटली मुझे बहुत ज्यादा अच्छी कंपनी ये नहीं लगती है, लेकिन यहां पर जो इसके लेवल्स हैं 600 के जो लेवल्स हैं वो काफी क्रूशियल लेवल्स हैं। इसके साथ साथ ये जो कंपनी है ये एक मोमेंटम ट्रेडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से प्ले करने में भी एक आपको अच्छा वो यहाँ पर रह सकता है। रिसेंटली बहुत सारे अलग-अलग ब्रोकरेज हाउसेस थे जिन्होंने एक अच्छी रेटिंग इस कंपनी के शेयर को दी है। और देखिए मैक्सिमम मुझे लगता है जो इसके शेयर में गिरावट आ सकती है वो 523 530 के लेवल से नीचे अब ये शेयर जाना बहुत ज्यादा मुश्किल है। और अभी जो रिसेंटली एयरटेल की न्यूज आ रही है कि एयरटेल भी थोड़ा बहुत स्टेक पेटीएम में खरीद सकता है, ये बहुत ज्यादा पॉजिटिव न्यूज इसके लिए है। तो अगर ये सही में जो न्यूज आ रही है ये अगर एक्चुअलाइज होती है तो इसके लिए पेटीएम के लिए बहुत अच्छी न्यूज ये यहाँ पर साबित होगी। और उस एंगल से एक अच्छा खासा यहाँ पर इस शेयर में मोमेंटम ट्रेडिंग के एंगल से आपके पास अपॉर्चुनिटी है। दूसरा, अगर आप फंडामेंटली भी देखेंगे तो लगातार इसके जो लॉसेज हैं वो कम हो रहे हैं। 780, 689 करोड़, 628, 589 और उसके बाद 436 करोड़। तो लगातार इसके प्रॉफिट, तो लगातार इसके जो लॉसेज हैं वो यहाँ पर कम हो रहे हैं, जो कि बहुत पॉजिटिव बात इस शेयर के लिए है। और दूसरा जो न्यूज आ रही है लेकर कि ब्रोकरेजेस ने इसके एक तो अच्छे पॉजिटिव चीजें कर दी हैं, और दूसरा अभी जो एयरटेल से रिलेटेड न्यूज आई है जहां पर एयरटेल भी इसका अपना एयरटेल जो पेमेंट बैंक है उससे यहां पर लिंक करने के लिए इसमें कुछ स्टेक खरीद सकती है, तो ये बहुत अच्छी न्यूज है। और मुझे लगता है कि यहां पर मोमेंटम मिलेगा और ये शेयर अच्छा खासा जो अभी आपने रिसेंटली देखा था 700 के आसपास ये शेयर गया था, फिर से 700 के आसपास ये शेयर जा सकता है। और मुझे लगता है एक मोमेंटम ट्रेडिंग के एंगल से आपको इस शेयर में एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। लेकिन यहां पर आपको समझना है कि ये जो कंपनी है यहां पर रिस्क ज्यादा है, वॉलेटिलिटी भी बहुत ज्यादा है। तो अगर आप ज्यादा रिस्क लेने वाले इन्वेस्टर हैं, आप वो वॉलेटिलिटी झेल सकते हैं कि एक दिन में शेयर 10% नीचे, एक शेयर दिन में शेयर 10% ऊपर, तो ही आप पेटीएम में ट्रेडिंग के एंगल से इन्वेस्ट करने के बारे में सोचिएगा। बहुत ज्यादा यहां पर आपको इसमें लॉन्ग टर्म विजन से इन्वेस्ट कहीं करने के बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर पाँच सात परसेंट का ऊपर नीचे करने के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी यहाँ पर इस कंपनी में मिल सकती है, तो उस चीज को आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तीसरी कंपनी दोस्तों जो यहाँ पर जिस पे हम बात करने वाले हैं वो भी अपने क्रूशियल लेवल्स पे आ चुकी है, आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस। तो ये कंपनी भी देखिए बहुत ज्यादा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो इसका गिर के सिर्फ 33 के आसपास यहां पर आ चुका है। तो और अगर हम प्राइस की बात करें, यहां पर देखिए प्राइस लगातार नीचे जा रहा है और ये जो प्राइस है 1100, ये जो इसका प्राइस है ये बहुत ज्यादा क्रूशियल प्राइस है। यहां पे आप देखेंगे 1100 के आसपास से इस शेयर ने लगातार ऊपर की तरफ मूवमेंट दिखाई है। तो ये जो 1100 के आसपास का प्राइस है ये एक लास्ट सपोर्ट लेवल है। तो मैं यहां पर आपको बोलूंगा 1100 पे इन्वेस्ट करिए, अगर वहां से नीचे जाता है तो वेट करिए, लेकिन ये एक अच्छा प्राइस है। देखिए कंपनी अच्छी है, प्राइस टू अर्निंग देखेंगे तो आप लगातार नीचे जाकर अपनी लोएस्ट पे प्राइस टू अर्निंग रेशियो चल रही है, पांच सालों की lowest ever price to earning ratio पे इस वक्त ये कंपनी इस वक्त आ चुकी है 33 के आसपास। और यहां पर अगर हम देखते हैं प्रॉफिटेबिलिटी में थोड़ा सा यहां पर जो जनरल इंश्योरेंस है उसमें कंपटीशन बढ़ रहा है, तो इसलिए यहां पर इस कंपनी के जो प्रॉफिट्स है उसमें दिक्कत आ रही है। लेकिन ओवरऑल वो सारी चीजें, वो सारी नेगेटिविटी यहां पर प्राइस्ड इन इस कंपनी में हो चुकी है। सेल्स की ग्रोथ, प्रॉफिट की ग्रोथ बहुत तगड़ी रही है, तो वो चीज बहुत पॉजिटिव है इस कंपनी के लिए। उस चीज का आपको समझकर इन्वेस्ट करने के बारे में सोचना है कि प्रॉफिटेबिलिटी और सेल्स ये सब बहुत अच्छी ग्रोथ है यहाँ पर, तो वहां पर आपको अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिलती हुई नजर आएगी। और शेयर ने ऑलरेडी पिछले तीन चार पांच सालों से अच्छी रिटर्न्स नहीं दी है, तो यहां पर चार पांच परसेंट दस परसेंट की मूवमेंट इस शेयर में कभी भी आ सकती है। और हम हमने ये चीज लगातार देखी है, हमने बात भी की है। अगर हम यहां पर देखिए एक साल में देखेंगे 1100 पे गया था, फिर दोबारा से वहां से 1200, देन 1100, देन 1200, 1300, फिर गिर के फिर 1100 पे आ गया था, फिर 1200 पे आ गया था। तो ये जो 1100 से 1250, 1300 की रेंज इस शेयर ने पकड़ी हुई है, वो एक आपका अच्छा ट्रेडिंग का जोन यहां पर बन सकता है, जिसमें आप 10-12% का ऊपर नीचे यहां पर कमा सकते हैं। लेकिन ये चीज समझ के चलना है आपको कि यहां पर इससे नीचे अगर जाता है तो आपको वेट करना है, क्योंकि ये एक क्रूशियल लेवल्स है जहां पर आपको इस कंपनी में इन्वेस्ट करना है। अगला शेयर देखिए इंडिगो पेंट्स पे हमने कल भी बात की थी, कल भी वीडियो में मैंने आपको बोला था, क्योंकि काफी सारे लोग यहां पर पूछ रहे हैं। अब देखिए यहां पर आपको सबसे पहले काफी सारे लोग पूछते हैं कि इसमें गिरावट क्यों आ रही है। देखिए अगर शेयर में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है और हम फंडामेंटल्स पे चलते हैं तो आपको देखने को मिलेगा कि इसके जो सेल्स है उसमें इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। सेल्स देखिए 224 करोड़, 243 करोड़ और 281 करोड़, और उसके अलावा अगर हम देखेंगे प्रॉफिट में कंपनी है, लगातार प्रॉफिटेबिलिटी यहाँ पर आप देखने मिल रही है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखिए पिछली बार 28 करोड़ था जो बढ़ के 35 करोड़ हो गया। तो फंडामेंटली अच्छी कंपनी है, रिजल्ट्स लगातार अच्छे आ रहे हैं। प्राइस टू अर्निंग इसकी 41 है। आप देखिए एशियन पेंट्स की 68 है, बर्जर पेंट्स की 60 है, कंसाई नेरोलैक की 58 के आसपास है। तो जो बड़ी कंपनीज हैं पेंट सेक्टर की उसके मुकाबले अगर आप देखेंगे प्राइस टू अर्निंग इसकी काफी कम है। और आप इंडस्ट्री पी देखिए 52 है और इस कंपनी की 41 चल रही है। मैनेजमेंट का अभी कहना है कि ये जो फोर्थ क्वार्टर है ये सबसे अच्छा क्वार्टर इनका होता है। अब यहाँ पर इस शेयर में दिक्कत क्या है कि यहाँ पर कुछ बॉटम नहीं मिल रहा है शेयर को, कंसोलिडेशन जोन यहाँ पर नहीं आ रहा है, तो लेकिन मुझे लगता है ऑलरेडी काफी ज्यादा करेक्ट हो चुका है, तो एक इंस्टॉलमेंट आपकी यहाँ पर जा सकती है। अगर यहाँ से फर्दर ये 10-15% गिरता है तो अपॉर्चुनिटी और अच्छी यहाँ पर हो जाएगी, लेकिन एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। मुझे लगता है 1000 का एक साइकोलॉजिकल बैरियर यहाँ पर आने वाला है, 1000 तोड़ता है तो और फर्दर गिरावट देखने को मिल सकती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि शेयर में फंडामेंटली कुछ गलत है, फंड, शेयर फंडामेंटली काफी स्ट्रांग अभी भी इन लेवल्स पे भी यहाँ पर नजर आता है, तो इसलिए इस शेयर में भी मुझे एक अपॉर्चुनिटी यहाँ पर नजर आती है। लेकिन साथ में समझ के चलिए कि जो शेयर एक साथ डाउनफॉल में चल रहा है वहां पर थोड़ा सा रिस्की ट्रेड हो जाता है जब आप इन्वेस्ट करते हैं। और आखिरी company fundamentally strong Kotak Mahindra bank, काफी अच्छी कंपनी। अब यहां पर पहले हम सीधा इसके चार्ट्स पे बात कर लेते हैं। इस वक्त ये 1700 के आसपास चल रहा है और यहाँ पे आप देखेंगे ये जो 1600 से लेकर 1700 का जोन है इस पे एक बहुत अच्छा सपोर्ट रहा है लगातार। आप देख सकते हैं 1700, 1700, यहाँ पर 1750, ये 1650, तो ये जो 1600 से 1700 का जोन है ये काफी अच्छा सपोर्ट है। 1600 मुझे लगता है एक लास्ट जोन है, इससे नीचे इसका शेयर नहीं जा सकता। बहुत सब स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, बहुत अच्छी वैल्यूएशंस वहां पर मिल जाती है। 1654 आप देखिए, 1667, 1671, तो ये एक आखिरी सपोर्ट मुझे लगता है, तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी यहां पर भी इस कंपनी में मिलती है। अब देखिए रिजल्ट्स यहां पर भी हम देख लेते हैं। हाईएस्ट एवर आप देखेंगे रेवेन्यू क्लॉक किए थे दिसंबर 2022 में इसने। इसके प्रॉफिट भी आप देखेंगे रिसेंटली जितने भी क्वार्टर्स थे उसमें हाईएस्ट एवर प्रॉफिट्स थे, लोएस्ट एवर ग्रॉस एनपीए और नेट एनपीए थे। तो कंपनी के फंडामेंटल्स इंप्रूव हो रहे हैं। एज अ रिजल्ट यहां पर भी क्या हो रहा है, कंपनी की जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो लगातार गिर रही है, 23 के आसपास आ गई है अपनी लोएस्ट एवर पे। यहां पर भी प्राइस टू अर्निंग रेशियो इसकी आप देख लीजिए 5 सालों में देख रहे हैं लोएस्ट एवर के आसपास इसकी प्राइस टू अर्निंग रेशियो चल रही है। तो वैल्यूएशन के एंगल से, सपोर्ट जोन के एंगल से, सभी एंगल से ये शेयर भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी यहां पर देते हुए नजर आ रहा है। तो ये 5 शेयर हैं दोस्तों जो मुझे लगता है एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, लेकिन रिस्क यहां पर इन्वॉल्व रहता है, हर शेयर पे अपना अलग रिस्क है, तो उन रिस्क को समझकर आपको किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करना है। तो दोस्तों ये कुछ शेयर्स हैं जहां पर मुझे लगता है कि अभी अच्छे सपोर्ट लेवल्स पे ये शेयर यहां पर आ चुके हैं और अगर मार्केट में यहां से उछाल देखने को मिलता है तो इन शेयर्स में भी आपको उछाल देखने को मिल सकता है। लेकिन इंडिविजुअल स्टॉक्स की जो स्ट्रेटेजीज मैंने बात की है, जो रिस्क पे बात की है, उन सब रिस्क को भी आपको साथ में ध्यान रखना है अगर आप इन कंपनीज में इन्वेस्ट करने के बारे में सोचते हैं। और साथ में ये भी याद रखिए कि ये वीडियो किसी भी तरह की इन्वेस्टमेंट की एडवाइस नहीं देती है। जितनी भी ये व्यूज है मेरे पर्सनल व्यूज हैं, तो आप किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर बात कर लें। पर्सनल फाइनेंस मैनेजमेंट का कोर्स अगर अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। मेरी तरफ से बस इतना ही, धन्यवाद।